After watching the video, अगर आपको ऐसा लगे कि ये चैनल आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आज हम बात करने वाले हैं पहले की तरह इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में कि जो भी हमारी पैसेंजर ट्रेनें होती हैं या फिर जो हमारी सवारी ट्रेनें होती हैं उनमें इतनी ज़्यादा भीड़ होती है, उसके बावजूद भी हमारी इंडियन रेल्वे घाटे में चलती है। तो इसके पीछे क्या राज है, क्या हमारी इंडियन रेल्वे में घोटाला होता है, इसके सारे कॉन्सेप्ट के बारे में बात करेंगे। तो आइए जानते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइएगा और एक अच्छा सा कमेंट करिएगा। तो आइए बात करते हैं। इंडियन रेल्वे एक ऐसा यातायात का साधन है, यानी कहने का मतलब एक ऐसा सफ़र करने वाला साधन है जो कि बहुत ही कम पैसों में हमको हमारी मंजिल तक छोड़ देती है। फिर भी हमारी इंडियन रेल्वे बहुत ही घाटे में चलती है, जबकि हम देखते रहते हैं जो भी हमारी इंडियन रेल्वे होती है हमको उसमें बहुत ज़्यादा भीड़ देखने को मिलती है, चाहे हमारी या पैसेंजर ट्रेन हो गई या हमारी सवारी गाड़ी ट्रेनें हो गई। फिर भी हमारी इंडियन रेल्वे इतनी घाटे में चलती है कि वो खुद का मेंटेनेंस करने का किराया भी नहीं निकाल पाती है। तो इसका क्या वजह है, आखिर ऐसा कौन सा काम हो जा रहा है या घोटाला हो रहा है कि हमारी जो इंडियन रेल्वे है वो इतनी घाटे में चली जा रही है। तो घाटे में जाने का मतलब ये है, जो हमारी इंडियन रेल्वे ये है तो इसमें एक पहला रीज़न तो ये बनता है कि हमारी इंडियन रेल्वे यानी हमारी जो पैसेंजर ट्रेनें हैं उसका जो किराया होता है वो बहुत कम होता है, और जो हमारा किराया कम होने से और उसका मेंटेनेंस कॉस्ट जो होता है, यानी क्या होता है उसको रिपेयरिंग कॉस्ट या किसी में उसका पानी फिलिंग कॉस्ट या बहुत सारे ऐसे कॉस्ट होते हैं जो बहुत ज़्यादा मात्रा में होते हैं। आप तो जानते ही होंगे कि इंडियन रेल्वे में मानिए सौ परसेंट लोग सफ़र करते हैं तो उसमें से चालीस पैंतालीस परसेंट ही लोग टिकट कटाते हैं, बाकी के परसेंट हमारे लोग टिकट नहीं कटाते हैं। तो कि ये भी वजह हो सकता है। और दूसरी वजह ये होती है, इंडियन रेल्वे कभी भी लाभ कमाने के उद्देश्य से नहीं बनाया गया था, ये अपने यात्रियों और अपने देश के लोगों के लिए बनाया गया था। यानी कहने का मतलब ये है कि हमारी जो देश की ट्रेनें हैं वो बहुत कम मात्रा में यानी कम पैसों में बहुत ज़्यादा हमको सुविधा प्रदान करते हैं, इसका एक यह वजह होता है। नहीं तो आप इसका कंपेरिजन करें प्राइवेट यातायातों से यानी प्राइवेट साधनों से, बस से या कोई भी हवाई जहाज़ से जो कि प्राइवेट साधन है उसमें आपको किराया बहुत ज़्यादा लगता है। तो आप ये भी कारण दे सकते हैं जो भी हमारी इंडियन रेल्वे होती है उसका पैसेंजर ट्रेन का कॉस्ट हम नहीं बढ़ा सकते, ये सरकार के लिए बहुत बड़ी चुनौती है। सरकार इसलिए नहीं बढ़ाती है कि हमारी इंडियन रेल्वे के लोगों के पास बहुत ही कम मात्रा में जो गरीब होते हैं या जो बहुत ज़्यादा मिडिल फैमिली होते हैं वो अपने कॉस्ट के हिसाब से आ जा सकते हैं, जो हमारे ज़्यादा पैसे एफोर्ड नहीं कर पाते हैं वो भी कहीं आ जा सकते हैं। तो ये मुद्दा बैठता है। अब आपके मन में एक क्वेश्चन आता होगा कि आखिर इंडियन रेल्वे कहाँ से पैसा कमाती है, यानी कहाँ से पैसा अर्न करती है। तो इंडियन रेल्वे जो हमारी पैसा कमाती है वो मालगाड़ियों ट्रेनें से ज़्यादा कमाती है। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, ये जो हमारी पैसेंजर ट्रेनें होती हैं या फिर सवारी गाड़ी जो ट्रेनें होती है उनकी वजह से हमारी इंडियन रेल्वे ज़्यादा लाभ नहीं उठा पाती है। तो हमारी जो इंडियन रेल्वे होती है वो ज़्यादातर कमाई मालगाड़ियों से करती है, क्योंकि जो भी हमारे बिजनेसमैन होते हैं वो सड़क परिवहन द्वारा यानी सड़क के यातायातों द्वारा उनको जो इनिशियल कॉस्ट होता है वो बहुत ज़्यादा हाई पड़ता है। इसलिए जो हमारे बिजनेसमैन होते हैं वो रेल परिवहन द्वारा ही अपने बिजनेस को यानी अपने माल को एक स्थान से दूसरे स्थान पहुंचाते हैं। हमारी जो इंडियन रेल्वे होती है वो इतनी लागत में मालगाड़ियों ट्रेनों से पैसा कमा लेती है, इससे वो अपनी पैसेंजर ट्रेनें या सवारी गाड़ी ट्रेनों का कुछ खर्चा निकाल लेती है।
मगर अगर ऐसा ही चलता रहा, अगर हमारे पैसेंजर ट्रेनों और सवारी गाड़ी ट्रेनों का अगर टिकट नहीं बढ़ाया गया यानी पैसे कॉस्ट नहीं बढ़ाए गए तो हमारी इंडियन रेल्वे बहुत ही जल्दी प्राइवेट हो सकती है। क्योंकि हमारी जो इंडियन रेल्वे है वो इतनी अगर घाटे में चलेगी तो हमारी इंडियन रेल्वे बिल्कुल ही बर्बाद हो जाएगी। तो आप लोग अगर अफोर्ड कर पाएँ तो आप लोग ज़्यादातर टिकट कटा के railway में यात्रा करें। और आप देख भी पा रहे होंगे कि कई जगहों पर हमारी जो railway है, हमारी जो ट्रेन है वो प्राइवेट होती जा रही है। प्राइवेट होने से हमको फ़ायदा ये होगा कि हमको बहुत अच्छी अच्छी सुविधा मिलने लगेगी इंडियन रेल्वे में, और नुकसान हमारा ये है कि इंडियन रेल्वे का टिकट बहुत ही ज़्यादा महंगा हो जाएगा। I hope इस वीडियो के माध्यम से आप कुछ तो नॉलेज ले पाए होंगे। अगर आपको ये नॉलेज अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आने वाला टॉपिक पर बनाया जाए तो प्लीज़ आप कमेंट ज़रूर करें और डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक के वीडियो को ज़रूर देखें। धन्यवाद।